Youth Corner News Channel में आपका स्वागत है सेवराय देश की आजादी के 75 वर्ष पूरे होने पर देश भर में मनाई जा रहे आजादी के अमरित महुतसव के तहट भदौरा बस स्टेंट के समीप एक विद्यालय के बच्चों ने 125 मीटर लंबा तिरंगा यात्रा निकाली SDM सेवराय राजेश प्रशाद ने उक्त तिरंगा यात्रा को हरी जंडी दिखा कर आगे के लिए रवाना किया आजादी के अमरित महुतसव मनाई जाने के क्रम में भदौरा बस स्टेंट स्टित संथ श्री राम शर्मा आचार्य पब्लिक स्कूल के बच्चों एवं बच्चियों ने हाथों में तिरंगा भारत माता की जैगोश के साथ तिरंगा यात्रा निकाली इस अफसर पर SDM सेवराय राजेश प्रशाद एवं गहमर कोत्वाल पवन उपाध्याई ने उक्त तिरंगा यात्रा को गंतव्य के लिए रवाना किया हाथों में तिरंगा भारत माता की जैगोश और डीजे की धुन के साथ बच्चे देशभक्ती के रंग में रंगे नजर आए विद्याले परिसर से निकली यह तिरंगा यात्रा भदौरा बस स्टेंड तिराहे से होते हुए यूनियन बैंक तिराहा संत्राम गंज बजार, रेलवे फाटक सहित तेहसील मुख्याले के रास्ते होते हुए पुना विद्याले परिसर में आकर समाप्त हुई विद्याले परिसर में प्रबंधक राजेश कुमार वर्मा एवं प्रधनाचार्य भरतलाल श्रीवास्तव ने भारत माता की चित्र पर पुश पर्पित किये गए इस तिरंगा यात्रा का विभिन स्थानों पर सामाजिक लोगों द्वारा स्वागत किया गया उक तफसर पर पुलिस कर्मियों के साथ साथ कंचन राय, रविंद्र, पीसी लंका, जितिंद्र राम, मधुलिका सिंग, इंद्रा, मधु कुमारी आदी लोग शामिल रहे इसी क्रम में गहमर के कॉम्पोजिट विद्यालय जरही के बच्चों को ग्राम प्रधान बलवंत सिंग ने जंडा दिखा कर तिरंगा यात्रा की शुरुवात की उक तफसर पर संजै सिंग, ममता सिंग, धर्मेंद रादी लोग मौजूद रहे गाजीपूर बयूरोव चीफ नसीम खान की खास रिपोर्ट बच्चों द्वारा यहां रहेली निकाली गई थी जो बहुत ही उस्सावर्दक, प्रणादायक और देशभक्ति के भवना से ओत्रोथ थी इसी के तहब नेहरु विद्यापी ठिंटर कालेज के बच्चों द्वारा भी एक बहुत ही भव्य रहेली निकाली गई थी जिसमें तिरंगा यात्रा नेहरु विद्यापी ठिंटर कालेज से होते हुए पूरे रिवती कुरे कस्मे में निकाली गई और इसी तरह से अचार सम्त स्रीराम सर्मा कान्मेंट विद्याले के बच्चो द्वारा थी अपने कालेश से पूरे बजार में तिरंगा यात्रा निकाला गया और लोगों से अपील किया गया कि हर घर तिरंगा कारेकरम के अंपरकर अपने घरों पर तिरंगा जरूर था रहा है और इस गौरों में गाथा को अच्छोड एम अखंड रखें